हेलो हाय नमस्कार, शालिनी वंदी का नाम and you are watching me on online platform of Target with Alok. आज की हमारी टॉपिक क्या है? live-in-relationship. ये जो कॉन्सेप्ट है live-in-relationship का, इसके बारे में हम बात क्यों करने वाले हैं? क्योंकि अभी 19 जनवरी 2021 को Allahabad High court ने एक फैसला सुनाया है, जिसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि क्यों ये टॉपिक लेकर आए हैं और क्यों जानना जरूरी है। एक्चुअली live-in-relationship जो है, ये जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे इंडिया का तो है नहीं, बेसिकली ये आया है कहाँ से? वेस्टर्न कल्चर से अडॉप्ट होके। हमारा सीधा कॉन्सेप्ट है भैया, ठीक है बड़े हो गए, अच्छा अब चलो शादी कर लो। live-in-relationship का कॉन्सेप्ट हमारे भारत का है नहीं, तो क्योंकि live-in-relationship हमारे भारत का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो हमें ये जानना भी बहुत जरूरी है कि ये कॉन्सेप्ट में क्या है, क्या नियम कानून है, अगर हम इसके लिए जाते हैं तो क्या कानून है, ठीक है, या कोई है आपके दोस्त में या कोई कहीं पे भी तो आप बता सकते हैं। साथ ही साथ जो एग्जिस्टिंग कानून है उसके बारे में भी जानना थोड़ा जरूरी है। आप यूथ हैं, अगर आप नहीं जानेंगे जो करंट सिनेरियो चल रहा है तो कौन जानेगा। तो आगे बात करते हैं उस डिसीजन के बारे में जो अभी हाल में चर्चा में आया हुआ है Allahabad High court का। तो 19 जनवरी 2021 को अभी हाल में मतलब डिसीजन दिया है Allahabad High court ने। इसमें क्या था कि आशा देवी और सूरज कुमार ने मिलके Allahabad High court में एक पिटीशन फाइल की थी। मतलब इन्होंने एक याचिका दायर की थी, किस लिए? खुद को संरक्षण मांगने के लिए। बोला कि ऐसा है कि हमारे घर वाले हमको परेशान कर रहे हैं क्योंकि आशा देवी और सूरज कुमार साथ रह रहे हैं। अब आगे देखिए इसमें कोर्ट करती क्या है और क्यों करती है, ये जानना जरूरी है। आशा देवी और सूरज कुमार एक साथ रहते हैं, लेकिन ये जो है पहले से शादीशुदा है। आशा देवी महेश चंद्रा के साथ शादी हुई है, सूरज भी जो है वो किसी के साथ शादीशुदा है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि आशा देवी को क्या हुआ कि सूरज कुमार में आशा दिखने लगी महेश चंद्र से शादी के बाद, तो ये इनके साथ शिफ्ट हो गई, ठीक है। अब महेश चंद्रा बेचारे रह गए और सूरज कुमार की जो है वो भी रह गई। तो इनको क्या है कि क्योंकि आप रहने को तो किसी के भी साथ रह सकते हैं, लेकिन सोसाइटी में क्योंकि ये नियम तो कानून है नहीं कि भैया आप जाके रहने लगिए। अब यहाँ पे हाल ये है कि किसी का चक्कर हो जाए, अरे बाबा चक्कर दूर की बात है, अगर कोई मतलब छज्जे छज्जे पे ताक झांक कर रहा है तो मोहल्ले की आंटियां ऐसे मतलब एक्टिव हो जाती हैं कि हमारे देश का खुफिया डिपार्टमेंट फेल है। तो इनकी हिम्मत, मतलब हिम्मत को आप देखिए कि और तो जाने दीजिए। तो ये जो साथ रह रहे हैं, याचिका दायर की, तो कोर्ट इस पे क्या डिसीजन देती है? कोर्ट कहता है कि भैया जो है तुम बात कर रही हो कि हम तुमको सुरक्षा प्रदान कर दें, असल में ऐसा है कि तुम दोनों शादीशुदा हो, तो आगे क्या मसला आता है, live-in-relationship तुम दोनों कंसीडर ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि तुम दोनों पहले से शादीशुदा हो और उस शादी को ना तो तुमने मतलब डिवोर्स लिया है, ना ही वो किसी कारणवश शून्य घोषित हुई है, तो फिर तुमको ये संरक्षण हम नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि तुम, तुम्हारा live-in-relationship में ये जो तुम साथ रह रहे हो रह सकते हो, क्योंकि दो वयस्कों को ये अधिकार है कि आप साथ रह सकते हैं और किसी के साथ रहना अपराध नहीं है, तो आप अपराध की श्रेणी में तो इसमें नहीं आते कि आप साथ रह रहे हैं। लेकिन इनके ऊपर दूसरा अपराध का मामला क्या बनता है, लेकिन आप अपराध के भोगी इसलिए हैं क्योंकि आप पहले से दोनों लोग शादीशुदा हैं। तो ये अपराध की श्रेणी में आईपीसी की धारा चार सौ चौरानवे, चार सौ पंचानवे के अंतर्गत मानी जाती है, मतलब आप अपराधी हैं, ये दुराचार का मामला बनता है। होता क्या है, ये कैसे अपराध का मामला बनता है? जैसे कि दो, एक पुरुष है एक महिला है, दोनों दोनों ने शादी की भैया, परिवार वालों ने मिला के करा दिया कि फला लड़की है, बहुत सीधी दिखती है, चाय अच्छा बनाती है, पनीर अच्छा बनाती है, चलो इसके साथ तुम्हारी शादी कर देते, तुम खुश रहोगे। यही तो कहते हैं शादी करने से पहले कि लड़की जो काम बहुत अच्छा करती है, मतलब कोई लॉजिक नहीं होता है बेसिकली, तो करा दिए। लेकिन ये जो है, ये जो महिला है, ये बेचारी शादी तो कर ली घर के प्रेशर में आके, लेकिन इनको इनका दोस्त अच्छा लग गया, ये फीमेल को स्मार्ट था, हैंडसम था, घर आता जाता था, अच्छा लग गया। अब ये इनके साथ जो है, इनके साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप फॉर्म कर ली, या तो या इनके साथ मूव ऑन कर गई। तो ये इस धारा के अंतर्गत क्या हुआ कि ये जो इनके हस्बैंड है, ये जो दूसरा पुरुष है, इसके खिलाफ मामला दर्ज कर सकता है। इनके साथ इस धारा के अंदर कोई केस नहीं दर्ज हो सकता, लेकिन इनके साथ इस बात को, क्योंकि इन्होंने दूसरे पुरुष के साथ संबंध बनाया है, तो इस बात को बेस बना के इनके साथ डिवोर्स फाइल कर सकता है अगर ये चाहे तो। ठीक है, आगे 19 जनवरी 2021 को Allahabad High court ने आशा देवी और ये अरविंद जी की याचिका को खारिज कर दिया, मतलब इनको नहीं दिया संरक्षण। और बोला क्या कि भैया देखो, क्योंकि ये चीज हमारे कानून के प्रावधान में आईपीसी की धारा दी हुई है, बताया मैंने आपको कि अपराध है, तो हम जो है अपने अंतर्निहित शक्तियों के मतलब का यूज करके आपको कोई संरक्षण प्रदान नहीं कर सकते हैं, और ये हमें कोई अधिकार नहीं है कि कानून के खिलाफ जाकर हम किसी को संरक्षण प्रदान करें। ऐसा Allahabad High court ने आशा देवी और सूरज जी को बताया। अब आगे बात करते हैं, हाँ, आदेश जो है विधिक अधिकारों को मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया कि क्योंकि कानून के खिलाफ अदालत अपनी अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग नहीं कर सकती है। ये ललित सिंह का जो मैटर है ये मैं आपको बाद में डिस्कस करूंगी क्योंकि ये यहाँ का मैटर नहीं है। अब आगे जान सकते हैं कि जब रिलेशनशिप में live-in-relationship यहाँ पे काउंट नहीं हुआ, आपने देखा कि आपको इसीलिए इनको कोई संरक्षण प्राप्त नहीं हुआ क्योंकि live-in-relationship की जो शर्तें हैं उनको पूरी नहीं करते। आपको बता दें कि live-in-relationship के लिए हमारे देश में कोई कानून नहीं है खास, लेकिन इसकी कुछ शर्तें हैं, ठीक है। जैसे शादी से रिलेटेड कानून है, आप जाके कोर्ट मैरिज कर सकते हैं, मैरिज को रजिस्टर करा सकते हैं। तो live-in-relationship के लिए अगर आप प्रिकॉशनरी हैं, बहुत ज्यादा आप क्योर लेते हैं, होना भी चाहिए। अगर आप किसी के साथ मूव करते हैं तो आप live-in-relationship के लिए अग्रीमेंट करा सकते हैं, एक प्रायर अग्रीमेंट करा सकते हैं। जो भी आप वादे इरादे मतलब फोन पे करते हैं ना कि चाँद तारे तोड़ लाऊँगा और ये सब करके, तो वो जिस तरीके का भी आपका प्रोपेगेंडा है आप वैसा अग्रीमेंट करा लीजिए कि भाई हम ये ये जो है आ, आ, खाना पूर्ति करेंगे अगर हमारे आपस में डिस्प्यूट हुआ तो। इस एग्रीमेंट को महिला पुरुष दोनों इसके साथ जा सकते हैं। अगर आप जाते हैं तो आगे अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो आपकी कोर्ट बेहतर तरीके से मदद कर पाएगी। अब आगे जानते हैं कि live-in-relationship की क्या शर्तें हैं। तो नहीं तो पता चले live-in-relationship में रहने लगे, फिर चप्पल बजने लगे आपस में, पुलिस में केस जाए, कोर्ट में चला जाए, फिर क्या। और आप उसको भी मिसअंडरस्टैंडिंग है live-in-relationship में कि दो दिन चार दिन वो ओयो वाला केस, तो दो चार दिन वाला नहीं होता बेटा कि आप ओयो में चले गए, चार दिन किसी कमरे में चले गए रहने के लिए, तो वो live-in-relationship में कंसीडर नहीं होता है। मतलब उसकी शर्तें हैं। पहली शर्त, सबसे इंपॉर्टेंट शर्त क्या है कि दो लोग आपस में आ, मतलब एक दूसरे के साथ रह सकते हैं, चाहे वो वयस्क हो चाहे नहीं हो, लेकिन live-in-relationship तभी कंसीडर होगा जब आप वयस्क हैं, ठीक है, तभी वो कंसीडर होगा। 18 साल से अगर आप ऊपर हैं तब आप वयस्क हैं, तब आप एक दूसरे के साथ live-in-relationship में रह सकते हैं। मतलब ये बताया जाता है, ये हमारे देश का नियम है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आपको सामाजिक सिक्योरिटी मिल जाएगी। जब आप दो, दो लोग एक साथ रहते हैं तो ऐसा नहीं कि साथ रहने से आपका पेट भर जाएगा, कपड़ा पहन के चल लोगे तुम, ये तो होगा नहीं। एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाहिए होती है जो आपको 18 साल की उम्र में तो होगी नहीं। तो अगर कहीं पे भी आप किसी के साथ रहना चाहते हैं भैया, तो मतलब अगर आपके पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं है तो I will say think it twice. कि वो कहते हैं ना कि जब एक डायलॉग है कि जब क्या होता है खाने को नहीं होते ना दाने, तो प्यार जो होता है वो खिड़की से निकल के चला जाता है। प्रैक्टिकली ये ट्रुथ भी है। तो आप जरूर सोचिए अगर फाइनेंशियली आप डिपेंडेंट नहीं है दोनों लोग तो, या अगर दोनों में से एक भी नहीं है तो प्लीज फिर ये तो बिल्कुल आप सोच नहीं सकते हैं। खैर सोचने वाले सोचते हैं, फरार भी हो जाते हैं, लेकिन शर्तें ये हैं कि आप क्या है कि 18 साल के पूरे होने चाहिए, दोनों में से कोई पहले से शादीशुदा नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो भी live-in-relationship के अंतर्गत नहीं आ, माना जाएगा। और दोनों लोग एक साथ एक घर में रहने चाहिए, जैसा मैंने बनाया एक छत के नीचे तक लंबे समय तक रहना चाहिए, यहाँ तक कि आस पड़े पड़ोस के जो लोग हैं वो भी आपको कंसीडर करें कि ये पति पत्नी हैं। पति पत्नी क्यों कंसीडर करेंगे? क्योंकि कोई अपने घर के बगैर ना live-in-relationship में नहीं रहता है, जितना प्रैक्टिकल मामला हम देखते हैं अपने आसपास। क्या करते हैं आप छोटे शहरों से होते हैं, जाते हैं दिल्ली मुंबई, और फिर वहां आपको कोई पसंद आ जाता है, फिर आप उसके साथ रहने लगते हैं, ठीक है, that's all live-in-relationship, ठीक है।
तो आप एक छत के नीचे रहते हैं, अब आप सबको चिल्ला चिल्ला के बताएँगे तो है नहीं कि सुनो भैया सुनो भैया हमारी शादी नहीं हुई है, ऐसा तो बताएँगे नहीं। तो क्या है, लोग आपको खुद ही हर जगह आप आ जा रहे हैं साथ में, तो लोग आपको मानने लगते हैं, जिस जहां भी जिस अपार्टमेंट में आप रह रहे हैं, जिस भी कॉलोनी में रह रहे हैं, तो लोग मानने लगते हैं कि भैया ये पति पत्नी है। अब आगे बात करते हैं, ये शर्तें हैं जो पूरी होनी चाहिए तब जो कोर्ट है वो आपको live-in-relationship के कैटेगरी में रखेगी और फिर उससे संबंधित जो कानून है उसके तहत आपको संरक्षण देगी। आगे बात करते हैं live-in-relationship के तहत भरण पोषण। अब क्या है, लड़के जो होते हैं भौरे की तरह होते हैं, मतलब हो सकता है कि साथ रहें बीस साल, उसके बाद कहते हैं हमको दूसरी पसंद आ गई, हम जा रहे हैं, क्योंकि शादी तो हुई नहीं है भाई, जा सकते हैं दो में से एक, जो भी चाहे। डिस्प्यूट हो गया तो कोई एक, अक्सर कोई एक ही फरार होता है, दूसरा रह जाता है इसे ताकते हुए, तो मतलब होता है ऐसे। तो क्या है कि अगर महिला पक्षकार, जो महिला है उसको पुरुष पक्षकार से दंड प्रक्रिया संहिता 125 के तहत भरण पोषण का अधिकार है। यहाँ पे अब देखिए, अगर महिला ने मतलब वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट नहीं है, मतलब जीवन में उसने बेचारी ने इश्क किया है, तो ऐसा करिएगा नहीं, लेकिन है अगर आपने सिर्फ जीवन में इश्क किया है तो फिर भरण पोषण के आप अधिकारी भी बनेंगे, क्योंकि भारत में ये है कि नियम है कि आप भाई ऐसे नहीं है कि आप, अगर आपका कोई माँ बाप नहीं है तो फिर राज्य आपका माँ बाप है, ये कानून है, कानून बहुत अच्छा है। 125 के तहत उस महिला को भरण पोषण का अधिकार है, मतलब पुरुष काम कर रहा है तो तुम जा रहे हो जाओ, लेकिन इसका खाने पीने का इंतजाम करके जाओ, ठीक है, भौरे बने हो जाओ, लेकिन ये करके जाओ, ये तुम्हारी मोरल ड्यूटी है। आगे उच्चतम न्यायालय ने रविंद्र सिंह बनाम मल्लिका अर्जुन के मामले में निर्णय दिया था कि live-in-relationship की अवधि के दौरान उत्पन्न संतान, हाँ अब जब दो लोग एक साथ रहेंगे तो वो गीता कुरान तो पढ़ेंगे नहीं, है कि नहीं? हो सकता है, हो सकता नहीं उनके संबंध भी होंगे, संबंध होंगे तो हो सकता है कि आपके बच्चे भी हों। अब जब बच्चे हो जाएंगे तो क्या, बच्चे कभी भी, जो भारत सरकार है या किसी भी कंट्री में बच्चों को लेकर सरकार बहुत सेंसिटिव होती है, होनी भी चाहिए, हमारे देश का जो है वो भविष्य है, तो वो कभी भी गैर वैधानिक हो ही नहीं सकते। ये बच्चा पूरी तरीके से वैधानिक माना जाएगा। अब सिर्फ वैधानिक मानने मतलब मानने से तो काम चलता नहीं है, पेट के लिए भी चाहिए, कपड़ा भी चाहिए, इसको सिक्योरिटी भी चाहिए बच्चे को, बच्चा तो अभी पैदा हुआ है, उसको क्या पता कि हम मम्मी पापा कैसे रह रहे थे, हैं कि नहीं। तो अब बच्चा जो है वैध हो गया कानून की तरफ से, पिता की संपत्ति में उसका उतना ही अधिकार होगा जितना अगर कोई शादीशुदा जो कपल है उनका बच्चे का जैसे पिता के उसमें अधिकार है संपत्ति में, वैसा ही इस बच्चे का अधिकार भी होगा। अब क्योंकि डिस्प्यूट के बाद ही मामला कोर्ट में जाता है, इसका मतलब मतलब दो लोग साथ रहना नहीं चाहते, बच्चा हो गया, अगर वो उनमें अंडरस्टैंडिंग है तो जाके ब्याह कर लेंगे मंदिर में, कहीं भी कर लेंगे ब्याह, भैया रचा लेंगे, क्या जाता है। आ, लेकिन अगर डिस्प्यूट है मतलब तभी वो कोर्ट में मसला जाता है। तो बच्चे का बच्चे का क्या करेंगे, वो संपत्ति में अधिकार भी देना पड़ेगा और कस्टडी डिपेंड करता है कि who is willing to take their child. मतलब कौन ज्यादा इच्छुक है अपना बच्चे को साथ रखने का, केयर करने का। बहुत छोटा बच्चा है तो ऑब्वियसली कस्टडी मम्मी को मिलेगी, क्योंकि उसके भरण पोषण का मतलब एकमात्र साधन उसकी माँ है, तो मिलेगी, और उसके पिता की संपत्ति में भी उसको अधिकार मिलेगा। मतलब बच्चा जो है, बच्चे को पूरी सिक्योरिटी देश प्रोवाइड करेगा, उसको नहीं छोड़ देगा कि भाई तुम मजाक कर रहे थे ठीक है, लेकिन बच्चे के साथ मजाक नहीं कर सकते। अब हम आपको बताते हैं लता सिंह के बारे में। लता सिंह का केस ऐसा है कि ये जैसे अभी तक आपने देखा पहला वाला मामला आपने आशा देवी का देखा, उसमें live-in-relationship कंसीडर नहीं किया क्योंकि वो जो शर्तें हैं live-in-relationship की उनको पूरी नहीं कर रहे थे। लता सिंह बनाम स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश के बीच में जो है ये निर्णय दिया गया था, तब लता सिंह के फेवर में ये डिसीजन आया था। इसमें हुआ ये था कि लता सिंह जो है वो लगभग पचास सालों तक किसी के साथ रहती थी, तो लोग उनको पति पति मानने लगे थे पूरी तरीके से। तो अब जो है कोर्ट ने इनके साथ क्या किया, इनका जो live-in-relationship हुआ उसको बोला कि आपकी जो, आपका जो live-in-relationship है वो शादी की तरह ही है, तो इसको आ, मतलब आ, कोई खराब नहीं कर सकता, आपको कोई परेशान नहीं कर सकता है, क्योंकि ये live-in-relationship की कैटेगरी में आते थे। तो ये अगर संरक्षण मांगेंगे तो इनको कोर्ट संरक्षण देती, लेकिन ऐसा मामला आ, मतलब तो इनके पूरा मामला इनके लता सिंह के फेवर में गया था, क्योंकि ये अठारह साल से ऊपर थी, वयस्क थी मतलब, और इनकी कोई शादी भी नहीं हुई थी, बस ये किसी के साथ प्रेम करती थी और रहती थी। ठीक है, आगे जाते हैं। हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसे दो लोग साथ में रह रहे हैं, पति पत्नी, ये कोई जरूरी नहीं कि जैसे दो लोग साथ रहते हैं शादी करके या बिना शादी करके, बेसिकली उनके रहने के तरीके एक ही जैसे होते हैं, साथ रहते हैं। अगर पति पत्नी के डिस्प्यूट हो सकते हैं तो जो शादी नहीं की है उनके भी डिस्प्यूट हो सकते हैं किसी रीजन से, पता चले चप्पल बजने लगी आपस में, है तो ये नहीं हो सकता है, ये किसी भी तरह नहीं हो सकते। तो जिस तरीके से शादीशुदा महिला जो है वो जा सकती है कोर्ट अगर उसके ऊपर घरेलू हिंसा होती है, तो उसी तरीके से घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 की धारा टू एफ के तहत live-in-relationship वाली महिला भी अगर उस पर घरेलू हिंसा होती है तो वो कोर्ट का रुख कर सकती है। मतलब ठीक है, आपको अलग होना हो जाइए, लेकिन आप चप्पल नहीं बजा सकते, मारपीट नहीं कर सकते, इस तरीके के काम आप कुल मिला के हिंसा नहीं कर सकते। अब आगे हम आपसे बताएंगे कि live-in-relationship का कॉन्सेप्ट भारत में आया कैसे, इस सिनेरियो में क्यों ज्यादा केसेस देखे जा रहे हैं। देखिए, भारत में कोई खास कानून नहीं है live-in-relationship पर। ये जो है जैसे कोई मामले आते हैं कोर्ट में तो न्याय अन्याय वैलिड फैक्ट्स को ध्यान में रखते हुए कोर्ट फैसला सुनाती है उनके परिप्रेक्ष्य में, ताकि उनको जीने की दिशा मिल सके, जैसा भारत का कानून है। लेकिन क्यों ऐसे केसेस हो रहे हैं जब हमारे देश में वैलिड शादी हो सकती है? जैसे पहले के समय में क्या होता था कि लोग, लोगों की शादी टाइम से हो जाती थी, क्योंकि करियर लोग इतना ज़्यादा ग्लोबलाइज नहीं थे, इतने ज़्यादा करियर ओरिएंटेड नहीं थे, और बहुत ज़्यादा तो ऐसा देखता, देखा जाता था कि पारिवारिक बिजनेस अपना लेते थे। जैसे अगर परिवार में कोई कुछ कर रहा है तो वही करने लगते थे, तो ज़्यादा उनको रोजी रोटी पे उतना मतलब उनका ध्यान नहीं था, सीधा शादी हो जाती थी, आराम से रहते थे। अब क्या है, क्योंकि आपकी एजुकेशन ही ऑलमोस्ट 25 साल तक एक एवरेज, अगर आप पीएचडी कर रहे हैं तो भगवान ही मालिक है, मतलब कितनी आपकी जो काइंड यूनिवर्सिटी उस पर डिपेंड करता है। तो अब मतलब आपकी शादी 25, 30, 35 में हो रही है, आपकी फर्टिलिटी एज जो पीक पे होती है वो क्या है, आपकी लगभग 18 से 30 के बीच में होती है, या आप 18 में ज्यादा बोल रही हूँ, अगर कम कर दें तो 16 से 30 के बीच में आपकी जो फर्टिलिटी रेट होती है वो हाई होती है। अब जब बॉडी का आपका हार्मोन है, हार्मोन है आपकी जो एग्जिस्टेंस को, आपकी स्पीसीज को बनाए रखने के लिए, सर्वाइवल ऑफ स्पीशीज को बनाए रखने के, स्पीसीज को बनाए रखने के लिए, उसमें क्या होगा कि आपके हार्मोन्स तो वर्क कर रहे हैं, तो आप चाहेंगे कि आप किसी के साथ मूव हो, किसी के साथ रहें। अब फंसे तो आप इधर करियर बनाने में, तो क्या है ऐसे मामले आ रहे हैं कि शादी कर नहीं सकते, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले नहीं सकते हम फाइनेंशियली, क्योंकि डिपेंडेंट नहीं है, तो भाई live-in-relationship इसको, उनको जो मेट्रोज में है उनको एक अच्छा ऑल्टरनेट मिल जाता है कि हम साथ भी रहेंगे और एक दूसरे के साथ रहेंगे और हमारे ऊपर कोई फाइनेंशियल डिपेंडेंसी भी नहीं आएगी। जनरली दो लोग तभी live-in-relationship में मूव ऑन करते हैं जब दोनों फाइनेंशियली डिपेंडेंट होते हैं, जैसा कि प्रैक्टिकल केसेस है। इसी वजह से ये जो ऑल्टरनेट है वो सामने निकल के बाहर आ रहा है, क्योंकि अब सीन पूरी तरीके से बदलने लगा, सिनेरियो बदलने लगा है, और कहीं ना कहीं क्या है ना, नैतिकता भी बदल रही है। पहले क्या होता है, आज की एजुकेशन हमारी क्या हो रही है, पूरी तरीके से वेस्टर्न कल्चर में हो रही है, कोएड एजुकेशन हो रही है। मतलब कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो जब तक बच्चा स्कूल में है ना, वो बहुत कुरीतियों से दूर रहता है। क्यों? क्योंकि आप वहाँ पे क्या है, आपको जातिवाद नहीं सिखाया जाता, सब यूनिफॉर्म में होते हैं। आपके लिए जब आप इंटर क्रॉस करके इसलिए निकलते हैं ना, तब आपको पता चलता है कि दुनिया में आखिर असलियत क्या है। क्योंकि स्कूल में आप जा रहे हैं, सबके साथ मिल रहे हैं, वहाँ कोई नहीं बताता भैया कि किस जाति का है, सब एक समान है। लेकिन आप बाहर निकलते हैं तो आप ये सब कुरीतियों का सामना करने लगते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आप स्कूल कब खत्म कर रहे हैं, 18 साल 20 साल तक में, 18 साल में लगभग सबकी स्कूलिंग हो जाती है। तो आपको क्या है, 18 साल जिस कल्चर में आपने अडॉप्ट किया, अचानक अगर आपको दुनियादारी सिखाई जाएगी तो आप सडन तो सीख नहीं लेंगे, है कि नहीं? आगे आप सीखेंगे, तो जब सीखेंगे, जब करेंगे, कंसिक्वेंसेस बदल रहे हैं, क्योंकि जो सिनेरियो है सोसाइटी का वो अब बदल रहा है, तो पुरानी चीजें भी बदल रही हैं। तो live-in-relationship का बताया मैंने कि जो लोग अभी मतलब शादी नहीं कर सकते हैं, एक दूसरे की रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेने के उतने डिपेंडेंट नहीं होते हैं, मतलब लेने के लिए उतने तैयार नहीं होते, उनके लिए ये अच्छा ऑल्टरनेट है। तो आज बेसिकली इससे रिलेटेड जितने कानून थे, जितनी बातें थी, उनको मैंने कवर की live-in-relationship के बारे में। आगे नई टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। Thank you very much for watching.